Hello guys, welcome to our channel. मैं कुसुम एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। वैसे तो हम इस चैनल पर health care, hair care, skin care, इन टॉपिक्स के बारे में मैं आपको नॉलेज देती रहती हूँ, लेकिन आज जिस समस्या के बारे में हम बात करने वाले हैं उससे ना केवल पूरा हिंदुस्तान बल्कि दुनिया का हर एक दूसरा व्यक्ति पीड़ित है। जी हाँ, एकदम सही सुना है आपने। ये ऐसी समस्या है जो बच्चों की उम्र से लेकर बुढ़ापे तक इंसान का पीछा नहीं छोड़ती। हम बात करने जा रहे हैं हेयर फॉल की समस्या की। जी हाँ, ये एक ऐसी समस्या है जो इंसान के मन में डिप्रेशन पैदा करती है। इसके साथ साथ उसका कॉन्फिडेंस लेवल भी कमज़ोर हो जाता है। आपको सुनकर ज़रूर ताजुब हो रहा होगा, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। इस समस्या की वजह से बहुत जगह देखा गया है कि लोगों में कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम हो जाता है और वह डिप्रेशन के भी शिकार होते हैं। बल्कि इसके साथ साथ तो कई बार समस्या ऐसी हो जाती है कि इंसान अपने आप को शीशे के सामने निहारने में भी संकोच करने लग जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेसिक और नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का एक पेस्ट बताऊंगी, जिसे लगाने के बाद आपको कुछ महीनों महीनों तो मैंने ज़्यादा बोल दिया, कुछ हफ्तों में ही आपको इसका रिज़ल्ट मिल जाएगा और आप महसूस करेंगे कि आपकी ये प्रॉब्लम अब ख़त्म हो रही है। तो चलिए चलते हैं उस बेसिक और नेचुरल तरीक़ों से बने हुए पेस्ट की तरफ। लेकिन गाइस, वीडियो ज़रूर पूरी देखिएगा, बहुत ज़रूरी है, बहुत ही अच्छी है। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो वीडियो देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और उसके बाद अगर आपको लास्ट में वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले इस पेस्ट को बनाने के लिए आपको चाहिए नीम। नीम एक ऐसा, मतलब मैं क्या बोलूँ, नीम के इतने फ़ायदे हैं और ये एक इतना अच्छा उपचार है। अगर आपने सुना ही होगा, अगर कहीं पर इन्फेक्शन हो जाए, क्योंकि ये एंटी इन्फेक्शन होता है, एंटी बैक्टीरियल होता है, तो इसको अगर आप किसी चीज़ में यूज़ करते हैं तो उसका कभी भी आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। दूसरी इसकी अच्छी बात यह है कि ये आराम से ईज़िली आपको कहीं पर भी अवेलेबल हो जाएगा, कहीं पर भी आपको लगता मिल जाएगा। तो आप ईज़िली उसे, उसकी एक टहनी को, छोटी सी टहनी को तोड़कर, सिर्फ आपको 50 या 60 पत्तों की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप उसके एक टहनी को तोड़कर घर में लाकर रख भी सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सबसे पहले आपको एक बाउल में पानी लेना है। 200 ml पानी में आपको 50-60 नीम की पत्तियों को उबालना है।
देखिए, उसको उबालेंगे, जितना उसको उबालेंगे उसका हरापन जो है वो पानी में आपको दिखाई देने लगेगा। मुश्किल से आपको आठ या दस मिनट जो है उन पत्तियों को पानी में उबालना है। उसके बाद आपको खुद दिखेगा कि पानी का रंग कितना हरा हो गया है, मतलब नीम के जितने गुण हैं वो सारे पानी में आ चुके हैं। इसके बाद आपको उन पत्तियों को पानी में से छानकर अलग कर लेना है और उस नीम वाले हरे पानी को अलग कर लेना है और उसे एक जगह पर रख देना है। उसके बाद इसका दूसरा इंग्रेडिएंट आता है जो है एलोवेरा। गाइस, एलोवेरा भी ऐसा पौधा है जो आपको आसानी से हर घर में मिल जाएगा और आपको ये पौधा कहीं पर भी ढूंढने के लिए मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी। तो आपको इस पौधे का करना क्या है, आपको ये पौधा आधा काट के उसको ध्यान से काटिएगा, उसमें कांटे भी होते हैं और उसमें एक ध्यान से एक येलो लिक्विड भी निकलता है जो पॉइजन का काम करता है। तो आपको उसका यूज़ नहीं करना है, आपको ध्यान से एलोवेरा को काट लेना है उसका यूज़ करने के लिए। आप चाहें तो यूट्यूब पे बहुत सी वीडियोस होती हैं, वो देख सकते हैं कि एलोवेरा का जो जेल होता है उसे हम एक्चुअली में कैसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको उस एलोवेरा जेल के तीन से चार चम्मच लेने हैं और जो आपके पास नीम का पानी है उन दोनों को मिलाकर आपको उसे अच्छे से कर लेना है और उस ग्राइंडर में पीस लेना है। वैसे तो ये बिल्कुल थिक ही होगा क्योंकि इसमें एलोवेरा जेल मिक्स है और नीम का जो है वो पानी है, तो इसमें ग्राइंड करने के लिए कुछ होगा नहीं, बट आप उसको एक बार ग्राइंडर करेंगे तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसलिए आप इसको एक बार ग्राइंड कर लीजिएगा। इससे आपको ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला एक पेस्ट मिलेगा। तो इस पेस्ट को आपको अपने बालों में अच्छे से मसाज करनी है। आप चाहे ग्लव्स का यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है, नहीं तो आप विदाउट ग्लव्स भी अपने हाथों की उंगलियों से अपने सर की जड़ों में इसको लगा सकते हैं। इसे लगाने के आपको आधे से पौने घंटे बाद ताज़े पानी से अपने सर को धो लेना है और उसके बाद में शैम्पू से वॉश कर लेना है। इसे आपने दो से तीन महीने अपने सर में यूज़ करना है। आधे पौने घंटे लगाकर उसको वॉश करिए। हफ्ते में दो बार या फिर हो सके तो तीन बार इसे यूज़ कीजिए। देखिए, नेचुरल चीज़ है तो धीरे-धीरे असर करेगी, तो इसलिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और सबसे मेन कि नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं तो आपको एक यह डर नहीं होगा कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। आपको इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और ये बहुत ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल होगी। तो गाइज़, ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो आपके लिए मैंने शेयर करी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा और जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि आपकी हेल्प से कोई और अब इस प्रॉब्लम से निजात पा सके। और गाइज़, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशंस मिलती रहें और मैं ऐसी वीडियोस आपके साथ शेयर जितना हो सके करती रहूँ। Okay, thank you.